स्टूडेंट्स, आज हमारा महत्वपूर्ण सेशन है वो है सामाजिक विज्ञान। विषय होगा सामाजिक विज्ञान का। टाइम हमारी परीक्षा में होगा दो घंटा पैंतालीस मिनट का। पहले ये सवा तीन घंटे का पेपर होता था, अब की बार आधा घंटा घटा दिया है। कोरोना की वजह से, यानी कोरोना ने शिक्षण व्यवस्था को इतना प्रभावित किया है, शिक्षण व्यवस्था के का जो गैप है इसको पूरा करने के लिए जो अपने सिलेबस है उसका तीस परसेंट घटा दिया गया, यानी सत्तर परसेंट सिलेबस का पेपर होगा हमारा, उसमें दो घंटा पैंतालीस मिनट का पेपर होगा। पूर्णांक होगा वो अस्सी का होगा। परीक्षार्थियों के लिए सामान्य निर्देश होंगे पेपर में कि परीक्षार्थी सर्वप्रथम अपने प्रश्न पत्र पर नामांक अवश्य लिखें, पहला निर्देश होगा। दूसरा होगा सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। तीसरा जो अपना परीक्षार्थी के लिए सामान्य निर्देश होगा वो प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दी गई पुस्तिका में ही लिखें, कहीं अपन पेपर में लिख के छोड़ दे ऐसा नहीं हो। फोर्थ हमारा पॉइंट होगा सामान्य निर्देश का, वो होगा जिन प्रश्नों में आंतरिक खंड है उन सभी के उत्तर एक साथ ही लिखने, खंड जैसे अ ब स द, ये आप ध्यान रखें। तो हम चलते हैं पेपर को हल करने के लिए। आपको इस पेपर में स्वयं मूल्यांकन करना है, खुद का मूल्यांकन करना है, क्योंकि जो एग्जाम हमारा दस पंद्रह दिन बाद होने वाला है, हम अपनी कमी को नोट करें। इस पेपर से आपको डराने का कतई मकसद नहीं है, आप सिर्फ अपना स्वयं मूल्यांकन करें। ये समझें कि ऐसा ही पेपर अगर हमारे सामने आ जाता है तो हम इस पेपर को कैसे हल कर पाएंगे और सामाजिक विज्ञान में हम कितने नंबर ला पाते हैं। आपके लिए इस चैनल पर अति महत्वपूर्ण कंटेंट डाले जा चुके हैं। शेखावाटी मिशन 100 के सरल और सहज तरीके से विश्लेषण करके डाला जा चुका है। आपको जहां कहीं भी कमी नजर आए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अपनी जो तैयारी है उसका माप मापन करें, खुद मूल्यांकन करें। किसी की नज़र में हीरो बनने की ज़रूरत नहीं है, अपना स्वयं का मूल्यांकन करें। कहीं कमी है तो उसको पूरा कर लें, अगर कमी नहीं है तो अपना रिवीजन है वो इस तरीके से करें कि हम सौ में से सौ, यानी कहने का मतलब अस्सी में से अस्सी अंक प्राप्त करें। आपके लिए जो बोर्ड की टॉपर बच्चे की कॉपी होती है वो भी मैं आपके सामने ज़रूर डालूंगी, ताकि आप देख सकें कि टॉपर बनना है तो हमें किस प्रकार से कॉपी में हमारे अपने जो हमें आ रहा है उसको अभिव्यक्त करना है, कैसे हमें लिखना है, किन बातों का ध्यान रखना है, वो सब बातें करेंगे अपन।
तो आज का जो हमारा सेशन है वो समय का मूल्यांकन है, स्वयं का मापन है। तो हम कर लेते हैं। खंड ए में इस प्रकार से हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, जैसे निम्न प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प का चयन कर उत्तर पुस्तिका में लिखना है। जैसे गांधी जी ने खेड़ा सत्याग्रह कब चलाया, तो ये साल दी हुई है, इनमें से आपको आना चाहिए। तो आपको 2017 जरूर पता होगा कि गांधी जी ने खेड़ा सत्याग्रह चलाया था। तो 2017, 2018, तो 2017 में चंपारण, 18 में खेड़ा। तो इस बात का आप ध्यान रखें थोड़ा और अपनी तैयारी को बेहतर करें। God save our naval king निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय गान है? ये देश दिए हुए हैं, ब्रिटेन, जापान, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका। ब्रेटन वुड्स समझौते के तहत स्थापित संस्था, जुड़वा संस्थाएं स्थापित हुई थी इस सम्मेलन में। ये सम्मेलन 1944 में हुआ था, वही सम्मेलन है। ब्रेटन वुड अमेरिका का एक शहर है, वहाँ पे दो संस्थाएं, जुड़वा संस्थाओं का जन्म हुआ था। आपको पता होना चाहिए विश्व बैंक और दूसरी संस्था कौन सी थी। कोयला किस प्रकार का संसाधन है? कोयला, पेट्रोल, डीजल, प्राकृतिक गैस, ये किस प्रकार के संसाधन हैं? नवीकरणीय हैं या अनवीकरणीय संसाधन है? ये आपको ध्यान होना चाहिए। तो आप इसमें नवीकरणीय हैं या अनवीकरणीय, देखिए आप सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये जो बायोमास, ये सब ऊर्जा हैं, ये कौन से स्रोत हैं? तो ये नवीकरणीय हैं। तो आप इस कोयले को ध्यान में रख सकते हैं कि ये कौन सा संसाधन हो सकता है। तो नवीकरण अनवीकरण योग्य हो जाएगा। खैर मैंने बता दिया, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें, कई बच्चों को नवीकरण और अनवीकरण बच्चों को आ रहा होता है, लेकिन नवीकरण और अनवीकरण में वो इतने कंफ्यूज रहते हैं कि उन्हें ध्यान से पता नहीं होता। नवीकरण जिनको नया बना सकते हैं, इस तरीके से सरल भाषा में याद कर लें, नए बना सकते हैं, यानी सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, सूर्य देवता चमकते रहते हैं, तो सौर ऊर्जा सूर्य से और हमेशा चमकते रहेंगे, सूर्य सूर्य देवता हमेशा चमकते रहेंगे तो सौर सौर ऊर्जा हमें हमेशा प्राप्त होती रहेगी। जबकि कोयला जैसी कोयला, पेट्रोल, ये भूगर्भ में छुपे हुए अपने होने वाले संसाधन हैं, तो ये एक दिन ख़त्म हो सकते हैं, क्योंकि इनको बनने में लाखों करोड़ों साल लग जाते हैं, तो ये सीमित मात्रा में ही ख़त्म हो सकते। तो ये कौन से संसाधन होंगे? अनवीकरण होंगे। पर्वतीय क्षेत्रों में मिलने वाली मृदा, तो ये मृदा आपको ध्यान होनी चाहिए। वन मृदा कहाँ पाई जाती है, लेटेराइट कहाँ पाई जाती है, काली मृदा कहाँ है, मरुस्थली मृदा कहाँ है। आपको ये ध्यान होना चाहिए राजस्थान में कौन सी मृदा है। राजस्थान में मरुस्थली मृदा है और काली मृदा।
गुजरात और महाराष्ट्र में है, तो पर्वतीय क्षेत्रों में पूछी है, ये आपको मर्दा छांटनी है। तो आप, मुझे पता है, पूरी तैयारी के साथ उतरेंगे इस पेपर को हल करने के लिए। बिल्कुल भी डरे नहीं, घबराएं नहीं, आपको डराना बिल्कुल मकसद नहीं है। आप कहीं, आप इस पेपर को बहुत बेहतर तरीके से हल कर पा रहे हैं तो कहीं हीरो बनने की ज़रूरत नहीं है। खुद का मूल्यांकन करें, आप स्वयं अपना मूल्यांकन करें और जिनकी थोड़ी बहुत कमी रह रही है उस कमी को पूरा कर ले। हिमालय क्षेत्र का प्रसिद्ध आंदोलन कौन सा है? तो ये नर्मदा बचाओ, ये तो नर्मदा घाटी के लिए था, तो ये तो हो नहीं सकता। तो वन्य जीव ये भी नहीं हो सकता, तो हिमालय क्षेत्र के लिए चिपको हो सकता है या ये सभी हो सकते हैं, ये आपको करना है। निम्न में से किस देश ने अपने संविधान में चार बार संशोधन किए? तो इनमें से चीन दे रखा है, भारत दे रखा है, श्रीलंका दे रखा है, बेल्जियम दे रखा है। इनमें से अपने को देश छांटना है। भारतीय संविधान में केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य कानूनी अधिकारों को कितने भागों में बांटा गया है? भारतीय संविधान में केंद्र और राज्यों के मध्य कानूनी अधिकारों को कितने भागों में बांटा है? तो केंद्र राज्य सूची कितनी है, यह आपको ध्यान होनी चाहिए। सामाजिक असमानता का वह रूप कौन सा है जो प्रत्येक स्थान पर दिखाई देता है? सामाजिक असमानता का रूप, इसमें लैंगिक असमानता है या नारीवाद है या धार्मिक विभाजन है या सांप्रदायिकता है। तो आप इसको छांटें और सही ऑप्शन लिखें। लोगों द्वारा इच्छित आर्थिक लाभ, आर्थिक लक्ष्य, लोगों द्वारा इच्छित आर्थिक लक्ष्य कौन सा है? समान व्यवहार है या स्वतंत्रता है या सुरक्षा है या ये सब है। इसमें से आप सही उत्तर छांटे। तृतीय क्षेत्र से संबंधित गतिविधि नहीं है। अब तीनों क्षेत्रों का आपको ध्यान होना चाहिए। प्रथम अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय। प्राथमिक क्षेत्र, प्रथम क्षेत्र में कृषि, द्वितीय क्षेत्र में उद्योग और तृतीय क्षेत्र में सेवा, यानी तीसरे क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। तो तृतीय क्षेत्र पूछा है तो तीसरे क्षेत्र में आप छांटे इनमें से परिवहन है, संचार है, खनन है या व्यापार है। तो नहीं पूछा गया, नहीं पे ध्यान दे, क्योंकि जैसे ही हमें पता चला कि परिवहन तीसरे क्षेत्र का है तो हम ए कोई सही कर देंगे जो कि हमारा उत्तर गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि नहीं पूछा है, है वो नहीं पूछा है, नहीं पूछा है, तो नहीं पे ध्यान दे। तो नहीं देखो अब कौन सा है, परिवहन तो है, संचार भी है, व्यापार भी है, तो इसका मतलब खनन किस में आएगा? ये प्रथम क्षेत्र में आएगा। तो इस प्रकार से हम अपने उत्तर को छांटेंगे तो एक बेहतर अपना प्रश्न पत्र को हल कर पाएंगे। विदेशों में पाए जाने वाले आयात पे लगने वाला प्रतिबंध प्रतिबंध क्या कहलाता है? तो ये अपने व्यापार अवरोध है, उदारीकरण है, विदेशी व्यापार है, कोटा है। तो इसमें से आपको सही उत्तर छांटना है। मुझे पता है हर बच्चा अब इतना ही तैयारी में है कि वो अपना उत्तर जरूर इसमें से ढूंढ निकालेगा और सही उत्तर को ऑप्शन लगाएगा। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चेचक जैसे कीटाणु स्पेशनिश सैनिकों के सबसे शक्तिशाली हथियार थे जो उसके साथ पहुंचे, यानी रिक्त स्थान भरना है हमें। जैविक विविधता की दृष्टि से विश्व में सबसे समृद्ध देशों में से एक है, कौन सा देश है? तो वो इसमें रिक्त स्थान में अपने को भरना है। भारतीय संविधान में किसी किसी भी प्रकार के किस पे रोक नहीं है, रोक नहीं है, वो लिखनी है अपन को। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है कि स्वास्थ्य तथा शिक्षा की मौलिक सुविधाओं के पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होने के कारण शिशु मृत्यु दर कम है। तो ये शिशु मृत्यु दर का कम होने का कारण क्या है? वो कारण यहाँ रिक्त स्थान में भरना है। उत्पादन में महत्व निरंतर बढ़ता जा रहा है, किस चीज़ का महत्व निरंतर बढ़ता जा रहा है वो यहाँ रिक्त स्थान में अपन को भरना है। अपनी अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना क्या कहलाता है? तो आपको ये ध्यान होना चाहिए कि अर्थव्यवस्थाओं का आपस में जुड़ना वैश्वीकरण कहलाता है। तो इस, इस प्रकार से हमारे छह जो प्रश्न आएंगे एक एक नंबर वाले, ये प्रश्न एक एक नंबर वाले हैं, एक एक मार्क्स वाले प्रश्न होंगे। ऊपर हमने बारह प्रश्न हल कर लिए, वो भी एक एक नंबर के हैं। इस प्रकार से एक एक नंबर हम अपना पक्का करें। अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न या प्रश्नों का उत्तर एक शब्द में दे सकते हैं या एक पंक्ति में। खिलाफत आंदोलन से आप क्या समझते हैं? बड़े बड़ा उत्तर नहीं लिखना इसमें, छोटा उत्तर लिखना, संक्षिप्त उत्तर लिखना है। खिलाफत आंदोलन से आप क्या समझते हैं? वो ही आंदोलन है जो असहयोग आंदोलन के साथ उन्नीस सौ बीस और इक्कीस में चल रहा था, वही है अली बंधुओं के नेतृत्व में, उसी खिलाफत आंदोलन की बात कर रहे हैं। या महामंदी किसे कहते हैं? जो उन्नीस सौ उनतीस तीस में शुरू हुई थी महामंदी विश्व में, उसी महामंदी की बात है, तो उसके बारे में लिखिए। उन्नीस सौ इकहत्तर के पश्चात यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव का क्षेत्र बताइए। यूरोप में गंभीर राष्ट्रवादी तनाव, तो ये आपको हल करना है। अपना तीसरा, जल संरक्षण हेतु एक उपाय सुझाएं। पॉइंट में उत्तर दें। जल संरक्षण के लिए कौन सा एक उपाय कर सकते हैं हम? तो जल संरक्षण का सबको पता है कि हम जल को कैसे बचा सकते हैं। संरक्षण का मतलब बचाना, तो एक उपाय बताना है कि क्या करें उसके लिए। उस उपाय के नीचे अंडरलाइन जरूर करें। अपने उत्तर को प्रभावशाली बनाने के लिए इस तरीके से लिखें कि पॉइंट के नीचे अंडरलाइन करें, पॉइंट के सामने अगर स्टार लगा देते हैं तो हमारा उत्तर और भी प्रभावशाली हो जाता है और एग्जामिनर को स्पष्ट दिखाई देगा, एग्जामिनर को ढूंढने में दिक्कत नहीं होगी, एग्जामिनर हमें पूरे में से पूरे मार्क्स देगा। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य, यानी देश, राज्य नहीं देश, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश बताना है।
तो इसका आंसर लिखें आप, देश लिखें, देश के नीचे अंडरलाइन करें। किसी एक रोपण फसल का नाम लिखें। रोपण फसल आपको सबको पता है, तीन चार नाम आपको याद होने चाहिए। चाय है, कॉफी है, इस प्रकार से, और उत्तर लिखकर उसके नीचे अंडरलाइन करें। लोकतंत्र का बुनियादी सिद्धांत क्या है? तो लोकतंत्र का बुनियादी सिद्धांत भी आपको पता होना चाहिए। लोकतंत्र किसे कहते हैं? लोकतंत्र लोगों का, लोगों के द्वारा लोगों का शासन है। ये अब्राहम लिंकन की कोट है। तो इसका बुनियादी सिद्धांत क्या हो सकता है वो लिखना है, फिर आपको अंडरलाइन करनी है। संघवाद से क्या से है? संघवाद जिसमें शक्तियां बटी हुई हों, ये आपको ध्यान होना चाहिए उत्तर। अफ्रो अमेरिकन कौन थे? तो ये अप, अपना जो नाइन पर नाइन नंबर का प्रश्न है, अफ्रो और अमेरिकन कौन थे? तो ये अफ्रीका और अमेरिका दोनों से मिला हुआ जो संतान होती थी उनको अफ्रो अमेरिकन कहा जाता था। तो आप उन खिलाड़ियों के नाम याद करिए जो इस जो अफ्रो अमेरिकन संतान थे, जो बिना जूता पहने अपने अपना पुरस्कार लेने स्टेज पे जाते हैं, वो ही पाठ है अपना ये। समाप्यता के आधार पर संसाधन का वर्गीकरण कीजिए। समाप्यता यानी समाप्त होने के आधार पे, तो ये क्या समाप्त होने वाले संसाधन हैं या समाप्त होने वाले, मतलब संभावना कि अब समाप्त हो सकते हैं या नहीं हो सकते, उसके आधार पर संसाधनों का वर्गीकरण करना है। तो वर्गीकरण के लिए के लिए ऐसे टेबल बनाए, बड़ी शानदार टेबल बनाए, तो कितने भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने उत्तर को आकर्षक बना सकते हैं। सार्वजनिक क्षेत्र का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो सार्वजनिक क्षेत्र कौन सा क्षेत्र होता है, उसका उद्देश्य सार्वजनिक क्षेत्र, तो सार्वजनिक क्षेत्र का प्रमुख उद्देश्य बताना है। तो क्षेत्र आपको ध्यान होने चाहिए। तो सार्वजनिक क्षेत्र क्षेत्र का आपको याद होने चाहिए। सार्वजनिक निजी, तो सार्वजनिक क्षेत्र जो सरकार के अंडर में होते हैं, तो इनके उद्देश्य क्या हो सकते हैं, या आप उत्तर लिखिए। विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए सरकार ने किन कानूनों में लचीलापन लाने की अनुमति प्रदान की, तो इसको आप हल करिए। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है वो है लघुत्तरात्मक वाला, और खंड शुरू हो जाएगा हमारा ब। तो आंतरिक खंड की बात हमने ऊपर पेपर में कर ली थी, तो इसमें प्रश्न संख्या चार से सोलह तक होंगे और ज़्यादा बड़ा उत्तर नहीं लिखना अपन को, शब्द सीमा पचास शब्द तक होगी। चार का प्रश्न हम हल कर लेते हैं कि अमेरिका में विश्व के विभिन्न देशों से लोगों के आने के क्या कारण थे। दूसरा जो हमारा प्रश्न है कि फ्रांस ने यूरोप के अन्य देशों के लोगों को राष्ट्रों में गठित होने के लिए किस प्रकार सहायता दी।
दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन पर टिप्पणी लिखनी है, जिसमें पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की थी, वही लाहौर अधिवेशन है, तो इसके बारे में टिप्पणी लिखनी है। मानव द्वारा संसाधनों के अंधाधुंध उपयोग से उत्पन्न समस्याओं को स्पष्ट कीजिए। तो कौन सी समस्या उत्पन्न हो सकती है मानव संस, जो संसाधनों का अंधाधुंध बिना सोचे समझे उपयोग करेगा या सीमित मात्रा में उपयोग करेगा, तो कौन सी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, वो समस्याएं पॉइंट के रूप में लिखें, उनके नीचे अंडरलाइन करें। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है कि स्थानिक जातियों पे एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। तो कौन कौन सी जातियां हैं, संकटग्रस्त जाति, स्थानिक जाति, ये वो जातियां हैं, तो इनको आप ध्यान रखें। पर्यावरण पर सकारात्मक सकारात्मक प्रभाव के लिए किस प्रकार की कृषि का सुझाव देंगे और क्यों? पर्यावरण पर सकारात्मक प्रभाव पड़े इसके लिए किस प्रकार की कृषि का सुझाव देंगे, तो आप सुझाव देंगे उसके नीचे अंडरलाइन करेंगे, फिर क्यों ये सुझाव दे रहे हैं उसको स्पष्ट करेंगे, तो अपने उत्तर को आकर्षक बनाएं। बेल्जियम के जातीय बुनावट को स्पष्ट करना है कि कौन कौन सी जातियां वहाँ थी। भारत में संघवाद का स्वरूप कैसा है ये भी बताना है, तो किस प्रकार का संघवाद है भारत में, संघवाद बनने के कितने तरीके हैं, भारत में किस प्रकार का संघवाद है, संघवाद के तरीके आपको ध्यान होना चाहिए। संघवाद का स्वरूप, भारत वाला संघ जो संघवाद है उसका स्वरूप कौन सा है। सामाजिक विभाजन, बारह का प्रश्न है हमारा, सामाजिक विभाजनों की राजनीति का परिणाम किन बातों पर निर्भर करता है, स्पष्ट करें। आपकी दृष्टि में विकास की धारणीयता के संदर्भ में हमारे लक्ष्य क्या होने चाहिए, आपका दृष्टिकोण पूछा गया है यहाँ। धारणीयता, विकास की धारणीयता, ये वही धारणीयता है जो भविष्य की यानी भावी पीढ़ियों को ध्यान में रखकर किया जाता है, तो इसका क्या लक्ष्य हो सकता है, या आपकी सोच को नोट करेगा एग्जामिनर। या आप पॉइंट लिखें फिर उसके अंडरलाइन करें। छिपी हुई बेरोजगारी, फिर उसका विस्तार करें, विवरणात्मक चिन्ह लगा के, विवरणात्मक चिन्ह ऐसे होता है, ऐसे चिन्ह लगा दें, फिर उसका उत्तर आगे लिखें। छिपी हुई बेरोजगारी को कम करने के लिए कोई दो सुझाव दीजिए। छिपी हुई बेरोजगारी, बेरोजगारी का आपको बिल्कुल स्पष्ट क्लियर होनी चाहिए। छिपी हुई बेरोजगारी, खुली बे, बेरोजगारी, आपको पता है खुली बेरोजगारी शहरों में होती है, पढ़े लिखे लोग होते हैं और स्पष्ट वो दिखाई देता है कि हाँ यहाँ बेरोजगार हैं ये लोग। छिपी हुई बेरोजगारी ग्रामीण क्षेत्रों में होती है, कृषि में होती है, तो इसको कम करने के लिए आपको दो सुझाव दिए देने हैं, सुझाव मांगे गए हैं आपके। बैंक की ऋण संबंधी गतिविधियों को स्पष्ट करना है, बैंक किस प्रकार से ऋण गतिविधियों को संपन्न करता है वो आपको बताना है। सरकारें अधिक विदेशी निवेश आकर्षित करने का प्रयास क्यों करती हैं, सरकार को कौन सा फायदा होता है जिसके कारण वो विदेशी निवेश को आकर्षित करती हैं, तो ये आपको बताना है। इसमें पॉइंट लिखें, फिर उसका अंडरलाइन कर उसका विवरण करें, विवरणात्मक चिन्ह लगाकर।
आगे विस्तार करें, विवरण करें, करें मतलब विस्तार करें। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी सत्रह से बीस का जो हमारा प्रश्न होगा वो होंगे दीर्घ उत्तरीय, यानी ये तीन नंबर वाले प्रश्न होंगे और इसकी शब्द सीमा ज़्यादा होगी। तो कई बच्चों को ये होता है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कौन से होते हैं, थोड़े उत्तर बड़े लिखने हैं। यूरोप के मध्य वर्ग की विशेषताएं लिखनी, यूरोप में मध्य वर्ग का उदय हुआ तो उनकी विशेषताएं कौन सी थी। या ये प्रश्न हमें नहीं आ रहा है तो अथवा में जो प्रश्न होगा वो कर सकते हैं कि अठारह सौ इकतीस के दशक के यूरोप वासियों को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। इनमें से जो आपको अच्छे से आ रहा है वो लिखें, दोनों ने लिखने। जल संरक्षण एवं प्रबंधन की आवश्यकता को समझाइए। कोरोना की वजह से बच्चों की जो पढ़ाई है वो इतनी डिस्टर्ब हुई है कि बच्चे संभले तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। फरवरी तक बच्चों को विश्वास ही नहीं था कि एग्ज़ाम होगी कि नहीं होगी। एग्ज़ाम घोषित होने के बाद विश्वास हुआ है कि हाँ एग्ज़ाम ज़रूर होगी। तो अभी हम बहुत कुछ कर सकते हैं, घबराएं नहीं। तो नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है अट्ठारह नंबर, वो है जल संरक्षण एवं प्रबंधन की आवश्यकता को आपको समझाना है। जल संरक्षण एवं प्रबंधन की आवश्यकता है उसको आपको समझाना है। जल संरक्षण के जो तरीके हैं वो बहुत सरल है। ये हम अपने आसपास ही देखते हैं कि जल को कैसे बचाया जा सकता है। ये अगर ये आना चाहिए, मुझे विश्वास है सब बच्चों को ये आता होगा, लेकिन ये भी नहीं आता तो अथवा में दूसरा प्रश्न है कि भारत में औद्योगिकरण एवं शहरीकरण जल दुर्लभता के लिए किस प्रकार उत्तरदायी है, इसको कर सकते हैं आप। औद्योगिकरण एवं शहरीकरण, उद्योग लगा देते हैं, गांव के लोग शहरों की तरफ तरफ चले जाते हैं तो उसे शहरीकरण कहते हैं। तो क्या ये दोनों कारण जल दुर्लभता यानी जल की कमी करने के कारक हैं? ये दोनों जल को कम करने के लिए ये उत्तरदायी कारक हैं, तो ये स्पष्ट करना आपको। नेक्स्ट हमारा उन्नीस का प्रश्न होगा, वो होगा कि आपके अनुसार जातिगत असमानताएं कैसे एक चुनौती हैं, कोई तीन तर्क देना। ये भी हम समाज में देखते हैं, वही समस्या है कि जातीय असमानता। तो आपके विचार पूछे गए हैं कि किस प्रकार से एक चुनौती है, कोई तर्क देने हैं तीन, तीन नंबर का है तो तीन तर्क आपसे मांगे गए हैं। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है, यानी कहने का मतलब अथवा वाला ये नहीं आ रहा है तो आप अथवा वाला कर सकते हैं कि लैंगिक असमानता दूर करने के लिए अपने तीन सुझाव दीजिए। लैंगिक असमानता आपको पता होना चाहिए, महिला और पुरुष के बीच जो असमानता होती है, लड़की और लड़के के बीच जो असमानता, अपन अपने वो सम, ये सम, वो समस्याएं हैं जो हम देखते हैं आसपास, सामाजिक समस्याएं हैं ये, तो ये आप ज़रूर नोट करते होंगे। तीन सुझाव देने हैं कि इसको कैसे दूर करें, ये आपके सुझाव मांगे गए हैं। नेक्स्ट हमारा जो प्रश्न है वो है बीस नंबर का, आपके मतानुसार वस्तु विनिमय प्रणाली और मौद्रिक विनिमय प्रणाली में कौन सी प्रणाली श्रेष्ठ है और क्यों? ये कल ही आपको उसमें शेखावाटी मिशन 100 में मैंने बहुत ही बारीकी से और सहज और सरल भाषा में इसको समझाया है कि वस्तु विनिमय प्रणाली, वस्तु के बदले वस्तु, और मौद्रिक विनिमय प्रणाली मतलब पैसे देकर या मुद्रा के बदले हम कोई वस्तु खरीदें, तो इनमें से श्रेष्ठ कौन सी होगी? क्योंकि वस्तु विनिमय प्रणाली में दोहरे संयोग की कठिनाई उत्पन्न हो जाती है, समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो आपको बताना है कि इसमें से बेहतर जो प्रणाली है वो कौन सी है, तो इसको चुनना है, आपको बताना है। ये प्रश्न भी अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप अथवा में कर सकते हैं कि एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की भूमिका, रुपए पैसे की भूमिका क्या है, ये बताना। खंड से शुरू हो जाता है हमारा और ये है निबंधात्मक प्रश्न वाला। खंड द शुरू होगा हमारा। खंड स के हमने हल कर लिए, सत्रह से बीस तक थे। इक्कीस और बाईस का जो खंड होगा वो द होगा, निबंधात्मक प्रश्न वाला। अब निबंधात्मक प्रश्न हम देख लेते हैं। असहयोग आंदोलन में शहरी मध्यम वर्ग की भूमिका का वर्णन करना है। असहयोग आंदोलन वही 2020 और 21 में, सॉरी 1920 और 21 में गांधी जी के नेतृत्व में चला था कि अंग्रेजों का हमें सहयोग नहीं करना, असहयोग करना है। तो असहयोग आंदोलन को हम देख लेते हैं। या तो आप शहरी मध्यम वर्ग की भूमिका बता सकते हैं कि किस प्रकार से शहर का जो मध्यम वर्ग था उसने इसमें भूमिका निभाई असहयोग आंदोलन में। और या ये प्रश्न आपको नहीं आ रहा है तो नीचे वाला देख लें, सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्रगति का वर्णन कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो 1930 में चला था गांधी जी के नेतृत्व में, वही आंदोलन है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्रगति का वर्णन करना है, इस आंदोलन का क्या महत्व है। सविनय अवज्ञा आंदोलन वही है नमक वाला, नमक कानून जिसमें तोड़ा गया था, तो इसको हल कर लें। ऊपर वाला नहीं आ रहा है तो अथवा वाला दूसरा कर लें। बाईस नंबर हमारा प्रश्न है कि आंदोलन से आप क्या समझते हैं, आंदोलन दबाव समूह से किस प्रकार भिन्नता रखते हैं, स्पष्ट कीजिए। आंदोलन से आप क्या समझते हैं, तो आंदोलन के बारे में बताएं पहले, और दबाव समूह और आंदोलन में अंतर बताना है। या अगर आपको नहीं आ रहा है तो नीचे वाला देख लें कि नेपाल में लोकतंत्र के लिए दूसरा आंदोलन किस प्रकार से हुआ, उसकी विवेचना करनी है। नेक्स्ट जो हमारा तेईस नंबर प्रश्न होगा, कहने का मतलब हमारे पेपर में तेईस प्रश्न होंगे और तेईस प्रश्नों को हम किस तरीके से हल करेंगे, बड़ी सरल और सहज तरीके से, शांत दिमाग से हम अपने पेपर को हल करेंगे। और मुझे विश्वास है कि आप पूरे में से पूरे नंबर लाने वाले हो। दिए गए भारत के रेखा मानचित्र में निम्नलिखित को अंकित कीजिए। तो आपको कच्छ की खाड़ी दिखानी है भारत के मानचित्र में। कच्छ की खाड़ी आपको पता होना चाहिए गुजरात के पास है, गुजरात और पाकिस्तान के बॉर्डर के पास। नेवली तमिलनाडु, वारंगल तेलंगाना, वारंगल तेलंगाना की एक सिटी है। गया बिहार में है। ये सब आप भर लोगे। तो दिए गए भारत के रेखा मानचित्र निम्न को अंकित करना है। सिंगरौली, कलपक्कम तमिलनाडु, मुंबई हाई मुंबई में, कलोल, ये सब आप अपने मानचित्र में दर्शाएं। ये अति महत्वपूर्ण आपको पेपर करवाया गया है, आप इसको करें। आपके कहीं भी दिक्कत आ रही है आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, कमेंट ज़रूर करें ताकि समस्या का पता चले। आप कमेंट नहीं करते तो मुझे विश्वास ही नहीं होता कि मेरा जो काम है, मेरी जो मेहनत है, मैं अपने बिजी शेड्यूल में से आपके लिए कुछ पल निकाल पाती हूँ। तो मुझे बड़ी खुशी होगी कि आप सच में देख रहे हैं और लाभ ले रहे हैं। तो आप कमेंट करेंगे तभी मुझे विश्वास होगा। मैं गवर्नमेंट स्कूल में एक लेक्चरर हूँ, political science, as a political science. तो मैं बड़े बिजी शेड्यूल से आपके लिए ये सब कर पाती हूँ, क्योंकि एज ए हाउस वाइफ की भूमिका भी निभानी पड़ती है महिला को। तो आप कमेंट नहीं करते तो मेरा हौसला है वो बढ़ता नहीं है। मुझे यूँ निराशा होती है कि काश पता नहीं मुझ मेरी जो मेरे जो शब्द हैं, मेरी जो मेहनत है, उससे किसी का भला हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा। तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करें।